आखों में मंझीले थी जी हाँ दोस्तों आखों में मंझीले थी गिरे और संबलते रहें आखों में मंझीले थी गिरे और संबलते रहें आंधियों में कहा दम था आंधियों में कहा दम था चीराग हावा में भी जलती रही चीराग हावा में भी जलती रही हाई फ्रेंड्स आप सभी के एक बार फीर से स्वागत हैं, आपका अपना चैनल आशिस गुप्ता मस्ती की पार्सताला में आपकाम को कर सकतें, या पिर हम हम ही किसी काम को अर एक काम को कर सकतें, अंदर confidence की भावना रखो, over confidence की भावना कभी भी न रखो, खली ये सोचो कि मैं कर सकता हूँ, मैं हर एक चीज नहीं की, वो पीड़ी ये चाहरे कि मेरे को freedom मिले, मेरे को पूरी तरीके से अजादी मिले, ताकि मैं अपने जिन्दिगी को अपने तरीके से जी सकूँ, क्योंकि न उसे खाना मिलेगा और नहीं उसे पानी मिलेगा, वह जिन्दे जी पागल हो जागा है, इसी कारण यूवर पीड़ी को कह रहा हूँ, वो discipline में रहे, freedom life के पीछे कभी भी न भागे, खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी और उडान बाकी है, जमीन नहीं है मंजीर मेरी अभी पुरा असमान बाकी है, यूवर को की बात करूं तो life में perfect work न मिलने के कारण, जिन्दगी से हार मान कर खुदखुशी कर ले रहे, यूवर और यूवरतियों की बात करूं तो life में perfect work न मिलने के कारण, जिन्दगी से हार मान कर कि हम कुछ नहीं कर सकते हैं, अब life में साधी कर ले रहे, ये दोनों किसी भी problem का solution नहीं है, अगर आपको लाइफ में काम्याब बनना है और जी हाँ दोस्तों अगर आपको लाइफ में काम्याब बनना है तो उनके लिए काथ बने काथ जत मारकरे आपके पीछ आएगि दूसरों को ना देखें कि वो अपने लाइफ में कितना successful है जी हाँ दोस्तों आप कभी भी दूसरे को ना देखें कि वो अपने लाइफ में कितना successful है क्योंकि यहाँ सब देख देखकर आप अपना समय love कर रहे हैं आप खुद कैसे successful बन सकते हैं, कैसे successful आदमी बन सकते हैं, ये करने की सोचें, लोग कहते हैं, impossible, impossible, ये मेरे से नहीं हो सकता, तो मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं, impossible का मतलब चाहता है, जी हाँ दोस्तों, वो लोगों को बताने जा रहा हूं, जो हमेशा कहते हैं, यह impossible है अरे दोस्तों impossible का मत्रवी होता है I am possible मैं यह दि कह रहा हूं कि light में M ना बना light में M जरूर बना लेकिन कभी भी fixed M ना बना light में movable M बना तक इस समय और situation की सबसे उस M को change किया जा सके जी हां दोस्तों कभी भी light में fixed M ना बना और हां दोस्तों light में M जरूर बनाओ और इस तरह एक माचिस की स्रिप एक माचिस की काड़ी को कोई भी अराम से तोड़ सकता है लेकिन वही माचिस की 20 काड़ी को अगर एक साथ जोड़ दिया जाए तो यह कोई भी साधारन वेक्टी इसको नहीं तोड़ सकता है इसी तरह हमें भी अपने life में सबसे मिल जूल कर रहे नहीं तुकि दोस्तों यदि उस 20 माचिस की टिली में एक माचिस की काड़ी को भी अगर आग लगा दिया जाए तो पूरी की पूरी 20 की 20 काड़ी जल कर लगा हो जाती उसी तरह यदि हम सब के साथ मिल जूल कर रहते वे भी कुछ गलत करते हैं तो पूरे ग्रूप में हम होने के बाद भी हम अपने आपको अकेला feeling महसूस करते जी हाँ दोस्तों अकेला महसूस करते सामसूर्य को घलना सिखाती है घिरने वाले को होती है तकलिफ बड़ी एंसान को चलना सिखाती है दो दोस्त रहते हैं जी हाँ दोस्त रहते हैं आसिस और मयंक मयंक आसिस से करता है कि यार आसिस अब मेरे लाइफ में कुछ ना रहा मेरी लाइफ मेरी जिन्दिगी खतम सी लग रही है तभी आसिस बात को पलटते हुए कहता है यार मयंक यदि कोई तुमको पानी में ढखेल दे तो तुम क्या करोगे यदि कोई तुम्हें पानी में ढखेल दे तो तुम क्या करोगे तो मयंक कहते हैं पता नहीं यार मैं क्या करूँगा कुछ दिन बाद दोनों एक तलाप के किनादे में मिलते हैं दोनों बात करते रहते हैं तभी आसिस मयंग को पानी में ढखेल लेता है मयंग का सीड पुरी तरिके से पानी के अंदर आ जाता है तभी मयंग अपनी पुरी बल लगाकर पानी से उपन निकलता है और आसीस को एक टमाचा मारता है और आसीस मयंक से सॉरी कहते हैं बोलता है कि यार मयंक सॉरी यार जब तुप पानी में था तो तुझे क्या सुझ रही थी तो मयंग कहते है यार मुझे बस ये सुझ रही थी कि कहीं से भी मुझे सांस मिल जाए जी हाँ दोस्तो कहीं से भी मुझे सांस मिल जाए इस कहानी को कहने का सिर्फ या मतलब है या ताथ पर यह है कि यदि हम किसी प्रॉब्लम को जब तक के फेस तू फेस फेस ना करेंगे त तुनिया बदलने के लिए खुद को बदलना होगा कहीं पहुचिने के लिए कहीं से तो निकलना होगा